krishna. आज का दृष्टांत बड़े ध्यान से सुन। एक पिता ने समझना अपने पुत्र से कहा, बेटा मैं तुम्हें एक साल की मोहलत देता हूं, जाके एक वर्ष में दस लाख की कमाई करके आओ, तुम बहुत पढ़े लिखे हो और कर सकते हो, जाओ। पिताजी एक साल में दस लाख की कमाई कैसे होगी? बोला जाओ करो, हिम्मत करो और जाओ, मैं तुम्हारा पिता हूं और मुझे कमाई करके लाके दे दो। मन में उस बच्चे ने सोचा, उस लड़के ने सोचा, मेरे पापा कितने कठोर हैं और मुझे कह रहे हैं कि ना एक साल में दस लाख कमाओ, ठीक है पापा ने कहा है और मेरे पापा कितने स्ट्रिक्ट हैं, ठीक है मैं करता हूँ। उस लड़के ने एक वर्ष मेहनत की, बहुत मेहनत की, जो भी करना था, और दस लाख कमाए और दस लाख कमा के आके पिता को दिए। पिताजी आपने कहा ना एक वर्ष में मुझे टारगेट दिया, दस लाख मैं कमा के आया हूँ, ये रख लीजिए आप। तब पिता ने जब दस लाख उठाए, तब पिता ने पता है क्या कहा, तुमने कमाई तो मुझे करके दी है, लेकिन असल में कमाई तो तेरी है ना, मेरी थोड़ी है, मेहनत तो तूने की है, जाओ ये तुम रख लो। बेटा हैरान हो गया, पिताजी दस के दस, बोला सब तुम रख लो, तुम्हारी कमाई है, तुमने मेहनत की, जाओ तुम्हारा भला हो, जाओ तुम्हारा भला हो। ऐसे भगवान हमें, वो हमारा पिता है, उसने गीता में कहा है, पिता हमस्य जगतो माता धाता पिता माँ, मैं इस जगत का पिता हूँ, मैं इस जगत की माँ हूँ। तो इस पिता ने हमको संसार में भेजा, जाओ संसार में जाओ और इसी मनुष्य जन्म में बहुत Naam Ki Kamai करके आओ, मेरा नाम जप के आओ। हम सोचते इस जन्म में कितना नाम जपे, संसार परिवार सब, पर जब हम बहुत मेहनत करके नाम की कमाई उस ईश्वर को जाके देते हैं, ये जपते हैं ना harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, जब उस कमाई उस पिता को देते हैं ना, पता है क्या होता है? तब वो पिता क्या कहता है, बेटा ये तूने मेहनत की है, तूने भजन किया है, जाओ ये नाम की कमाई तुम्हारी है, तुम रख लो, जाओ तुम्हारा भला हो, मोक्ष और इसी जन्म में तुम्हारा भला हो जाए, मतलब तुम्हारा दूसरा जन्म नहीं होगा, जाओ तुम्हारा भला हो, तुम कमाई करके आए हो, ठीक है। और वो नाम की कमाई करके जाओ, वो हमें ही देने वाला है और हमारा ही उससे भला होने वाला है। अपना भला करना जरूर करना पक्का। आज की कथा को विराम। और तीन जून सोमवार के दिन आ, वैष्णव एकादशी है, फिर भी अपने आसपास शहर में इर्द गिर्द पूछ लेना। harekrishna, धन्यवाद।